नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DEEPAK STUDY ADDA में। इस वीडियो में हम GEOMETRY का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक RHOMBUS यानी कि समचतुर्भुज को डिस्कस करेंगे। इसकी हम पहले कुछ प्रॉपर्टीज़ देखेंगे, उस प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ क्या है पाँच छः क्वेश्चंस देखेंगे इंपॉर्टेंट जो हमसे बार बार एग्जामों में पूछे जाते हैं। ठीक है, इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें, आपका डेफिनेटली ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाएगा इस वीडियो के थ्रू। ठीक है, अगर आपने पहली वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक ज़रूर मिल जाएगा, जिसमें हम practice topic wise topic questions की प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो आपकी आने वाली REET, UPTET, SUPERTET एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस ये रहने वाली हैं। तो चलिए बिल्कुल टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरुआत करते हैं। ठीक है, छोटा सा टॉपिक है, आपको इसकी प्रॉपर्टीज़ अच्छे से पता चल जाए और क्वेश्चन प्रैक्टिस हो जाए तो आपको आराम से ये टॉपिक कवर हो जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले RHOMBUS, RHOMBUS होता क्या है? एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी सारी साइड बराबर हों, सारी साइड बराबर हों, ठीक है, और सामने सामने वाली साइड क्या है? पैरेलल, ये पैरेलल है, सामने वाली साइड क्या है? पैरेलल हो। ए बी सी डी के पैरेलल है और बी सी क्या है? ए डी के पैरेलल है। सामने वाली भुजाएँ पैरेलल हैं, सारी साइड इक्वल है, ये तो क्या है फिर स्क्वायर भी हो गया, लेकिन स्क्वायर के लिए क्या है सारे एंगल 90 भी होने चाहिए, है ना। ये क्या है थोड़ा कंफ्यूजन रहता है कि RHOMBUS और स्क्वायर में क्या अंतर होता है। RHOMBUS क्या है, RHOMBUS में सारी साइड इक्वल होती हैं, स्क्वायर में भी सारी साइड इक्वल होती हैं, लेकिन RHOMBUS में ज़रूरी नहीं है कि एंगल सारे 90 हों, ठीक है ना। तो स्क्वायर RHOMBUS नहीं होता, लेकिन RHOMBUS स्क्वायर होता है, ठीक है। आगे देखते हैं सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट में दे रखा है कि जो समचतुर्भुज है यानी कि RHOMBUS है, इसके विकर्ण एंगल बाइसेक्टर होते हैं। यानी कि मान लो अगर मैं ए सी की बात करूं तो ए सी क्या है, ए एंगल को बराबर हिस्सों में काटती है, सी को क्या है बराबर हिस्सों में काटती है, बी को बराबर हिस्सों में काटेगी, डी को बराबर हिस्सों में काटेगी। यानी कि जो एंगल बाइसेक्टर होंगे ये डायगोनल होंगे। डायगोनल क्या है, एंगल बाइसेक्टर होंगे किसी भी RHOMBUS में, ठीक है ना। आगे देखते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बनेंगे जो हम क्वेश्चन आगे कवर करेंगे कि जो इसकी जो डायगोनल होती हैं वो एक दूसरे को बराबर हिस्सों में काटती हैं और साथ में 90 डिग्री का एंगल बनाती हैं आपस में। यानी कि डायगोनल बराबर हिस्सों में बांटेंगी एक दूसरे को और ये एक दूसरे पर लंबवत होती हैं, यानी कि परपेंडिकुलर होती हैं, 90 डिग्री का कोण होता है इनकी डायगोनल्स के बीच में। मान लो मैं एक RHOMBUS बनाऊँ, इसकी डायगोनल बनाऊँ, ये आपस में 90 डिग्री का एंगल बनाती हैं, 90 डिग्री का एंगल बनाती हैं, ठीक है। आगे देखते हैं इसमें नेक्स्ट, इसमें क्या है फॉर्मूले इसके। अगर मान लो मैं इसकी डायगोनल को डी वन और डी टू मान लूँ, इसकी डायगोनल को डी वन डी टू मान लूँ, तो एरिया का फॉर्मूला होता है half D one into D two. अगर मेरे पास क्वेश्चन में डायगोनल्स दे रखी हों तो D one into D two upon two कर दूंगा तो मुझे इसका एरिया पता चल जाएगा। मान लो इससे हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है, साइड पूछ रहा है, डायगोनल दे रखी है और साइड पूछ रहा है, तो डायरेक्ट इस फॉर्मूले में आप D one D two value put कर दोगे तो उससे आपको साइड पता चल जाएगी। सारी साइड बराबर हैं तो साइड में चार का इंटू कर दो, साइड में चार का इंटू कर दो, दो से चार दो बार कटेगा, यानी कि दो गुणा under root D one plus D two square, ये क्या मिल जाएगा, परिमाप मिल जाएगा, है ना। तो साइड में मैंने चार का इंटू करा, उससे मुझे पेरीमीटर का फॉर्मूला पता चला है, है ना। इसमें मैं अगर चार का इंटू करूं तो दो से चार कितनी बार कटेगा, दो बार, तो वही तो फॉर्मूला लिखा है मैंने पेरीमीटर में, है ना। तो आपको ये पता होना चाहिए कि डी वन अगर डी टू दे रखे हो तो एरिया, साइड और पेरीमीटर कैसे निकलता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन इसमें बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फॉर्मूला इसी में, मान लो इसमें बेस दे रखा है हमें, मान लो इसमें हाइट दे रखी है हमें, तो फॉर्मूला होता है बेस इंटू हाइट, एरिया बराबर होता है बेस इंटू हाइट, ठीक है। आगे देखते हैं, अब इसके क्या है, कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं चार पांच, जिससे आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। सबसे पहला हमें क्वेश्चन दे रखा है कि एक RHOMBUS दे रखी है, इसकी हमें विकर्ण की लंबाई दे रखी है छः और आठ, छः और आठ इसकी विकर्ण की लंबाई दे रखी है, तो हमसे क्षेत्रफल, भुजा, परिमाप ये सब कुछ पूछा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं देखूं, मुझे पास भुजा का मैंने फॉर्मूला बताया आपको, one upon two D one square plus D two square, one upon two D one square plus D two square. तो डी वन कितना है, छः, छः का वर्ग करूँगा कितना आएगा, छत्तीस, आठ डी टू है तो डी टू का स्क्वायर कितना होगा, चौंसठ, तो छत्तीस और चौंसठ कितना हो गया, सौ हो गया। सौ का वर्गमूल हम जानते हैं कि दस होता है, तो दो से दस को काटूंगा कितना आएगा, पाँच सेंटीमीटर आ जाएगा, यानी कि भुजा कितनी आ गई, भुजा आ गई दस, ठीक है। अब भुजा पता चल गई है तो परिमाप कितना होगा, चार गुणा भुजा होगा, चार गुणा भुजा होगा, यानी कि बीस आ गया। एरिया, एरिया का फॉर्मूला बताया मैंने आपको, half D one into D two, D one कितना है छः, डी टू कितना है आठ, तो छः इंटू आठ अड़तालीस हो गया, और फॉर्मूले में वन अपॉइंट टू और आता है, तो वन अपॉइंट टू करूँगा अड़तालीस का कितना आएगा, चौबीस आएगा, ठीक है। तो ये सरल सा क्वेश्चन था, इससे रिलेटेड ये वाला क्वेश्चन RHOMBUS में काफ़ी बार पूछा जाता है, ये वाला क्वेश्चन RHOMBUS में काफ़ी बार पूछा जाता है। अब देखो इसी क्वेश्चन, इसी टाइप के क्वेश्चन को एक करने का तरीका और होता है कि मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके साथ डिस्कस करूंगा। मान लो हमें ये दे रखा है, मान लो हमें क्वेश्चन में ये दे रखा है कि एक RHOMBUS है, उसकी विकर्ण हमें दे रखी है बारह और सोलह, तो भुजा, क्षेत्रफल और परिमाप निकालो। देखो वही चीज़ें हैं, वही चीज़ें हैं, ठीक है। मैं अलग तरीके से करके बताऊंगा आपको। मैंने आपको बताया कि पूरी लंबाई विकर्ण की अगर बारह है तो आधी कितनी होगी, छः होगी, नीचे वाले हिस्से में कितनी होगी, छः, और पूरी लंबाई अगर सोलह है तो आधी लंबाई कितनी होगी, आठ, यानी कि जो नीचे वाला ट्रायंगल होगा और ये नाइन्टी डिग्री का होगा बीच में, है ना, बीच में नाइन्टी डिग्री का होगा, क्योंकि RHOMBUS के सारे एंगल डायगोनल्स पे क्या है, नाइन्टी डिग्री पे होते हैं, नाइन्टी डिग्री पे डायगोनल्स। तो मान लो ये हमें छः दे रखा है, ये आठ दे रखा है। मैं अगर भुजा को x मान लूँ तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है कि नाइन्टी वाले एंगल के सामने जो साइड है, नाइन्टी वाले एंगल के सामने जो साइड है यानी कि x है, उसका स्क्वायर उसका स्क्वायर बाकी दोनों साइडों के स्क्वायरों के सम के बराबर होगा। ये होती है पाइथागोरस थ्योरम। तो x का वर्ग बराबर छः का वर्ग प्लस आठ का वर्ग, यानी कि छत्तीस और चौंसठ सौ, सौ यानी कि दस, x की वैल्यू दस आ गई। सौ बराबर एक्स स्क्वायर है, वर्गमूल करूँगा तो x दस आ गया। और x हमारा यहाँ पर क्या था, x भुजा ही तो थी। तो देखो हमने भुजा को इस तरीके से भी निकाल लिया है। अब भुजा हमारे पास दस दे रखी है, परिमाप क्या है, चार इंटू भुजा हो गया यानी कि चालीस हो गया। अब क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, half D one D two. D one कितना था, बारह और सोलह, जो कि हमें छियानवे देंगे, है ना। तो देखो हम इस तरह से क्वेश्चन को भी कर सकते हैं बिना डी वन डी टू के अंडर रूट वगैरह वाला फॉर्मूला लगा के, बिना लगाए भी हमने इस क्वेश्चन इस तरह से डायरेक्ट कर लिया है। तो आई होप आपको ये दोनों तरीके समझ में आ गए होंगे। तो चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। एक RHOMBUS है, उसका परिमाप चालीस है, यदि एक विकर्ण दे रखी हो तो दूसरी विकर्ण निकालनी है। तो देखो फॉर्मूला, परिमाप देखो इसका क्वेश्चन का परिमाप दे रखा है चालीस, अगर पूरा परिमाप चालीस है और सारी साइड बराबर है तो हर एक हिस्सा कितना चालीस चालीस नहीं होगा। अगर टोटल चालीस है और हर भुजा दस दस नहीं होगी, हर भुजा कितनी होगी, दस दस होगी, क्योंकि सारे बराबर हैं तो सारी भुजा दस दस होंगी, यानी कि हमें इसकी साइड पता चल गई है। अब मैं देखो इस वाले ट्रायंगल में मानूं कि पूरी विकर्ण कितनी थी सोलह, तो आधी कितनी हो गई आठ हो गई, है ना। इसको मैं x मान लेता हूँ, तो नीचे वाले ट्रायंगल में ये बीच में 90 डिग्री है, एक हिस्सा आठ, एक हिस्सा x, नीचे वाला हिस्सा दस, ठीक है। अगर मैं पाइथागोरस प्रमेय का यूज़ करूँ तो 90 के सामने वाला 10 का वर्ग कर दिया, बचा कुचा क्या है आठ और x का वर्ग कर दिया, तो इसको हल करके एक्स स्क्वायर बराबर छत्तीस और x बराबर छः आ गया, यानी कि क्या है x की वैल्यू छः आ गई। देखो ये हिस्सा छः है तो पूरा हिस्सा ऊपर वाला भी छः होगा, क्योंकि ये तो बराबर होते हैं। अगर नीचे छः आया है तो ऊपर भी तो छः होगा क्योंकि बराबर होते हैं। तो कितना आ गया विकर्ण, छः और छः बारह, छः और छः बारह आ गया, है ना। तो ये क्वेश्चन तो एग्जाम में पूछा भी गया है यूपी टेट में, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, अच्छा लेवल क्वेश्चन था। देखो तीनों क्वेश्चन क्या है, काफ़ी अच्छे लेवल क्वेश्चन है, ये आपको पता होने चाहिए। RHOMBUS से रिलेटेड इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है। तो चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। किसी समचतुर्भुज का क्षेत्रफल डेढ़ सौ है, यदि एक विकर्ण दस सेंटीमीटर है तो दूसरी विकर्ण क्या होगी। तो देखो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, half D one into D two होता है। एरिया कितना दे रखा है, डेढ़ सौ दे रखा है, तो डी वन की जगह पे दस, ठीक है। तो दो से मैं डेढ़ सौ में गुणा करूँगा तीन सौ और दस से डिवाइड करूँगा तो तीस, यानी कि डी टू कितना आ गया, तीस सेंटीमीटर आ गया। डी टू कितना आ गया, थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है। तो देखो इस तरह से भुजा दे रखी होंगी तब एक विकर्ण पूछा है, वो क्वेश्चन हमने कर लिया। एरिया दे रखा है, एक विकर्ण पूछा है, दूसरी विकर्ण निकाल लेंगे हम, तो ठीक है। तो ये दो तीन क्वेश्चन काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। आगे देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है इस टाइप का। एक समचतुर्भुज है यानी कि RHOMBUS का परिमाप दे रखा है। अगर देखो इसका परिमाप चालीस दे रखा है तो एक भुजा कितनी होगी, दस होगी, क्योंकि सारी भुजाएं बराबर ही तो होती हैं, सारी दस दस होती हैं। ऊंचाई दे रखी है पाँच, यानी कि हाइट, हाइट कितनी दे रखी है, पाँच दे रखी है, ठीक है। परिमाप हमें दे रखा है, परिमाप से हमने साइड निकाली और हाइट दे रखी है पाँच। मैंने आपको ये भी फॉर्मूला बताया, RHOMBUS का फॉर्मूला क्या होता है एरिया का, बेस इंटू हाइट, ये भी फॉर्मूला होता है। दो फॉर्मूले होते हैं, एक तो half D one D two और एक होता है बेस इंटू हाइट। तो बेस दस दे रखा है, हाइट पाँच दे रखी है, तो दस इंटू पाँच कितना हो जाएगा, पचास मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस RHOMBUS से रिलेटेड। देखो मैं आपको एक एक क्वेश्चंस, एक एक टाइप के क्वेश्चन, मतलब जितने भी टाइप बन सकते हैं GEOMETRY, अब GEOMETRY से हमने शुरुआत करी है, धीरे धीरे करके क्या है एक आठ दस वीडियो में पूरी GEOMETRY को अच्छे से कवर करेंगे। फिर बाकी जो टॉपिक्स हैं, चाहे प्रॉफिट लॉस ले लो, सी आई इंटरेस्ट वगैरह, S I, time and work, सारे के सारे क्वेश्चंस को हम क्या है एक एक टाइप से रिलेटेड क्वेश्चंस ले लेके कवर करेंगे, ठीक है। अगर आपने बाकी वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप बाकी वीडियोस को भी देख के अपना रिवीजन तैयारी कर सकते हैं। अगर सेशन पसंद आया हो, पढ़ाने का तरीका पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर करके ज़रूर बताएँ, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।